Hi friends, मैं हूं Manav, welcome to movie Shuvie. अभी bhool bhulaiyaa 2 का teaser आया है और उसमें काफ़ी कुछ मैंने ऑब्जर्व करा, हालांकि सिर्फ 20 सेकंड्स के आसपास का ही है, 25 सेकंड्स के आसपास का ही है। उसमें आमी यो तुम्हारी जिन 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 उस तरीके का जो भी गाना है वो, वो आ, वापस आता है। उसकी सिग्निफिकेंस बहुत अच्छी है। एक तो वो सुनने में इतना मधुर है और बहुत ही सॉफ्ट है, but at the same time पीछे बहुत भूतिया चीज़ हो रही है। तो ये जो कॉन्ट्रास्ट बनाया है ना आ, ये डायरेक्टर साहब ने, ये काफ़ी ज़्यादा मेरे को अच्छा लगा। ये मेरे को पहली मूवी में भी बहुत अच्छा लगा था। गाना बहुत अच्छा, लेकिन वो मधुर गाना भी आपके दिमाग में ना स्केयर क्रिएट कर देता है। तो एक तो हो गई बात ये जो मेरा ऑब्जर्वेशन था। दूसरा ऑब्जर्वेशन, जिस तरीके का उन्होंने भूतिया महल फिर से यूज़ किया है और जैसे कहते हैं ना सॉलिड रॉट आयरन के अंदर के जो टेक्स्ट लिखे हुए आते हैं इंट्रोडक्शन के, वो बहुत अच्छे तरीके से मुझे लगा। ये काफ़ी हमने साउथ की मूवीज़ के अंदर भी देखा है, बट अब हमें हिंदी सिनेमा में देखने को मिल रहा है। वो एक थोड़ी ग्रेविटी लेके आता है स्टोरी के ऊपर कि कुछ भूतिया रगेड डार्क, क्योंकि ग्लूमी है उस तरीके से होना, और जिस तरीके से कैमरा जाता है भूत के ऊपर, वो मुझे थोड़ा सा कंफ्यूजन स्टेट ऑफ माइंड में डालता है, क्योंकि लास्ट वाली मूवी के अंदर हमने वो भूत नहीं देखा था, तो यहाँ पहले ही भूत को दिखाया गया तो भूत ज़्यादा होने वाला है। फिर शुरू होता है टन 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 करके इंट्रोडक्शन होती है कार्तिक आर्यन की, और कार्तिक आर्यन अपना वो टिपिकल पट्टा पहन के आता है जो अक्षय कुमार ने पहना था। अब देखो, अक्षय कुमार का जो एक्टिंग स्टाइल है उसको बहुत हद तक कार्तिक आर्यन कॉपी करते हैं, और अगर आपने लुका छिपी नहीं देखी है अभी तक, वो आप देखोगे आपको लगेगा एक एक सीन, एक एक सीन ऐसा लगता है कि अक्षय कुमार यंग हो गए हैं और वही कॉपी पेस्ट के तरीके से वो करने की कोशिश करता है। हंसने का स्टाइल, बोलने का स्टाइल, अरे किसी मत करो ना, वो जो कौन सी मूवी आई थी मिस्टर एंड मिसेस खिलाड़ी या खिलाड़ी 420 ऐसे करके कोई मूवी आई थी जिसमें वो निकम्मा सा होता है अक्षय कुमार सतीश कौशिक के साथ। तो उस तरीके की आप मूवी आप देखो, आपको लगेगा कि बिल्कुल ही कट कॉपी पेस्ट उस ज़माने का जो अक्षय कुमार था बिल्कुल वैसे ही उसने यहाँ पर एक्टिंग करी है। और क्योंकि उसी तरीके का कैरेक्टर आपको आगे लेके जाना था और Akshay Kumar has grown old, तो आपको उसी कैरेक्टर के अंदर रहना था, तो कार्तिक आर्यन को ले लिया, which fits the bill from the copy paste perspective. वो ओरिजिनलिटी यहाँ पर क्या लेके आता है वो देखने वाली बात होगी जब मूवी ये रिलीज़ होगी या फिर इसका ट्रेलर आएगा जो थोड़ा सा और कॉन्सेप्ट के ऊपर रोशनी डालेगा। बट यहाँ पर इक्विटी ऑफ फर्स्ट मूवी को थोड़ा सा ज़्यादा ध्यान में रखा गया, क्योंकि equity of the first movie is that you are left in confusion that whether there is a भूत और it is a split personality, whether it is science और सुपर नेचुरल। उसकी एक कन्फ्लिक्ट के अंदर ही आप इतने एक्सप्लेनेशन के अंदर घुस जाते हो। और यहाँ पर जो एक्सप्लेनेशन मेरे ख्याल से इतनी ज़्यादा होगी नहीं, क्योंकि यहाँ पर आपको ज़्यादा भूत पहले से ही दिखा दिया गया है। अब वो भूत है, स्प्लिट पर्सनालिटी है, क्या है वो सब देखेंगे यार कि क्या निकल के आता है। आ, बहुत ज़्यादा Uh, मुझे डायरेक्ट भूत देखने में ज़्यादा इंटरेस्ट नहीं होता है, क्योंकि जितना मैं कम देखता हूँ भूत उतना ज़्यादा मेरे को डर वाला महसूस, ईरी फीलिंग ज़्यादा होती है। बट let's see इसका ट्रेलर क्या आता है, तब उसके ऊपर ज़्यादा रिएक्शन करेंगे। अभी ये teaser it fails to create any excitement for me to be very honest, because Kartik Aaryan has always failed in front of me to, uh, really, uh, tell me that he's a very versatile actor. He's a very good actor when it comes to comic movies, इधर उधर हंसाने में ठीक है, बट वर्सेटैलिटी में, uh, मेरी बात से एग्री करो ना करो, बट मैं तो अपने आप को एक्सप्रेस करने के लिए बनाता हूँ, किसी को खुश करने के लिए तो बनाता नहीं हूँ वीडियोज़। तो जब अभी, uh, वो जो टेरर लाइफ का इन्होंने कॉपी बनाया था धम-, uh, धमाका, उसके अंदर भी मुझे लगा था कि ब-, जो ग्रेविटी चाहिए थी, इंटेंसिटी चाहिए थी ये न्यूज़ एंकर को, आ, उस मोमेंट में एक्सप्रेशन लाने की, वो आसपास भी नहीं थे भाई। क्योंकि मैंने कोरियन मूवी देखी थी, उसमें क्या ग्रेविटी थी यार। We need needed some better actor to bring in variety of emotions. वो उसके लिए काफ़ी एक्सपीरियंस की भी ज़रूरत होती है और कुछ नेचुरली निक-, निकलता है। वो भाई अभी सीख रहा है, हो सकता है कल को बहुत ही बेहतरीन एक्टर हो जाए। और हमने देखा है बहुत से एक्टर्स की जर्नी इसी तरीके से होती है, पहले वो ऐसे ही होते हैं, फिर उसके बाद पता नहीं क्या बन जाते हैं। तो let's see उसका करियर ग्राफ कैसा रहता है, एक्टिंग ग्राफ कैसे रहता है, वो क्या वो हीरो से एक्टर कभी कहलाएगा कि नहीं कहलाएगा, let's see. But अभी फ़िलहाल के लिए इस टीज़र के लिए इट्स अ ओके टीज़र, मतलब nothing exciting, it doesn't excite me to go and watch the second part of it. First part was very very intriguing. The nuance of Akshay Kumar करके जैसे वो ऑटो चला के आता है, वो बहुत सारी उसके अंदर एक चीज़ें थी जो अट्रैक्ट करती हैं आपको, uh, वो मूवी देखने के लिए। तो मिलते हैं यार अभी एक और रिव्यू एक और अपडेट के साथ। मैंने दोबारा से बुक कर ली हैं टिकट्स। पहले मैं फ्रेंड्स के साथ गया था, मैं फैमिली के साथ जा रहा हूँ देखने के लिए के जी एफ चैप्टर 2, और फिर मैं आपके साथ एक और रीलोडेड रिव्यू शेयर करूँगा। उसमें स्पॉइलर 101% होंगे, इसके अंदर तो थे नहीं, और उसके अंदर स्पॉइलर वाले होंगे। बाय बाय।